हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी इतिहास की एमसीक्यू सीरीज का सत्ताईसवां पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। कौन वर्धन वंश की राजधानी थानेश्वर से कन्नौज ले गया? इसका आंसर है हर्षवर्धन। कन्नौज किस प्रदेश में स्थित है? इसका आंसर है उत्तर प्रदेश में। हवेनसांग की भारत में यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर था। इसका आंसर है मथुरा। कवि बाणभट्ट निवासी था। इसका आंसर है थानेश्वर का। नागानंद का रचनाकार कौन था? इसका आंसर है हर्षवर्धन। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था। इसका आंसर है कन्नौज व प्रयाग में। नागानंद रत्नावली एवं प्रियदर्शिका नाटकों के नाटककार थे। इसका आंसर है हर्षवर्धन। गुर्जरों को किस शासक ने पराजित किया? इसका आंसर है हर्षवर्धन ने। आज भी भारत में हवेनसांग को याद करने का मुख्य कारण है। इसका आंसर है ऑप्शन डी सी यूकी की रचना। हर्षवर्धन के विजयी जीवन में एकमात्र पराजय देने वाला पुलकेशिन द्वितीय कहाँ का शासक था? इसका आंसर है वातापी या बादामी का। हर्षवर्धन ने अपनी पुत्री का विवाह वल्लभी नरेश से किया, जो कि उसकी एक बड़ी कूटनीतिक उपलब्धि थी। वल्लभी नरेश का नाम था। इसका आंसर है ध्रुवसेन द्वितीय। 641 ईस्वी में किसने चीन के राजा ताई सुंग के पास एक राजदूत भेजा? इसका आंसर है हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन के भारतीय मिशन के जवाब में चीनी सम्राट ताई सुंग ने तीन चीनी मिशन हर्षवर्धन के दरबार में भेजे, जिसमें से एक मिशन हर्षवर्धन के मरणोपरांत पहुंचा। अंतिम मिशन में शामिल उस चीनी राजदूत का क्या नाम है जिसने हर्ष की मृत्यु के तुरंत बाद जो घटनाक्रम घटित हुआ उसका विस्तार से वर्णन किया है? इसका आंसर है वांग हवेन से ने। किस चीनी यात्री को वर्तमान शाक्य मुनि एवं यात्रियों में राजकुमार कहा जाता है? इसका आंसर है हवेन सांग को। हवेन सांग भारत में लगभग कितने साल रहा? इसका आंसर है ऑप्शन सी चौदह साल। हवेन सांग के सम्मानार्थ एवं महायान धर्म के प्रचारार्थ हर्षवर्धन ने कहा महासभा का आयोजन छह सौ तैंतालीस ईस्वी में करवाया। इसका आंसर है कन्नौज में। कुंभ मेला को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? इसका आंसर है हर्षवर्धन को। नर्मदा नदी पर सम्राट हर्ष के दक्षिणावर्ती अग्रगमन को रोका। इसका आंसर है पुलकेशिन द्वितीय ने।
निम्नलिखित में किसने नालंदा विश्वविद्यालय को 100 ग्रामों की आय दान स्वरूप दिए? इसका आंसर है हर्षवर्धन ने। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। सूची एक में राज्य दिए और सूची दो में उनकी राजधानी दी है। सूची एक में पुस्तकें दी हैं और सूची दो में उनके लेखक दिए गए हैं। हर्षचरित और कादम्बरी बाणभट्ट ने लिखी है। नीति शतक, श्रृंगार शतक और भक्ति शतक ये भर्तृहरि ने लिखे हैं और सूर्य शतक मयूर ने लिखा है और प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद हर्षवर्धन ने लिखा है। तो इसका आंसर होगा चार दो तीन एक। ऑप्शन देखते हैं, चार दो तीन एक, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन हर्षवर्धन के दरबार से संबद्ध नहीं था? इसका आंसर है ऑप्शन बी कालिदास। कथन ए, हर्षवर्धन ने किसी नवीन शासन प्रणाली को जन्म नहीं दिया। हर्षवर्धन ने गुप्त शासन प्रणाली को कुछ संशोधनों के साथ अपनाया। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। कौन सही सुमेलित है? ऑप्शन देखते हैं। अवंती हर्षवर्धन का प्रधानमंत्री था, सिंहनाद महासेनापति था, कुंतल सेनापति अश्व सेना का। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही आंसर होगा, उपयुक्त सभी सही सुमेलित है। किसका कथन है भारत के लोग गर्म मिजाज के हैं, उन्हें जल्दी गुस्सा आता है परंतु ईमानदार होते हैं, भारतीय स्वच्छता प्रेमी है। इसका आंसर है ऑप्शन सी हवेन सांग ने। घंटी यंत्र या तुला यंत्र का प्रयोग होता था। इसका आंसर है खेत की सिंचाई के लिए। निम्नलिखित में कौन सा वाक्यांश हर्ष उत्तर काल के स्रोतों में सामान्यतः उल्लिखित हुंडी की प्रकृति स्वरूप को परिभाषित करता है? इसका आंसर है ऑप्शन सी विनिमय पत्र। दक्षिण भारत के संदर्भ में एरी पत्ती का अर्थ था। इसका आंसर है जलाशय की भूमि। हर्ष के काल में भू राजस्व की सीमा थी। इसका आंसर है एक बटा छः से एक बटा दस। मौखरी शासकों की राजधानी खाली स्थान थी। इसका आंसर है कन्नौज। सी यू की नामक यात्रा विवरण निम्नलिखित में से किससे जुड़ा है? इसका आंसर है हवेन सांग से। तो दोस्तों, यदि हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।